तो hey guys, this is here Rohit और आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं इंटेल के Core i3 10th generation processor के बारे में और AMD के Ryzen 5 3500U के बारे में। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि इस दोनों ही प्रोसेसर में क्या कुछ मेन डिफरेंसेस हैं। मेन डिफरेंसेस का मीन्स कि इसकी क्लॉक स्पीड कितनी है, इसकी ये कितने कोर की बनी हुई है और इसकी जो कैश मेमोरी है वो कितने MB की है और इसकी जो रैम टाइप सपोर्टेड है वो कितने कितने हाई लेवल तक की रैम को सपोर्ट कर सकता है और साथ ही इसकी ग्राफिक्स कार्ड कौन सी लगी हुई है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे इन सभी टॉपिक से बात करने वाला हूं कि इस लैपटॉप में, मतलब जिस लैपटॉप में ये प्रोसेसर है तो आपको उसमें क्या कुछ मेन डिफरेंसेस देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि क्या कुछ मेन डिफरेंसेस आपको इस AMD के प्रोसेसर और इंटेल के प्रोसेसर में देखने को मिलते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं इसकी कोर के बारे में कि ये कितने कोर पर बनी हुई है और ये कितने कोर पर वर्क करती है। तो दोनों ही प्रोसेसर जो आपकी AMD की Ryzen 5 है और इंटेल की Core i3 है, दोनों ही आपकी क्वाड कोर पर वर्क करती है। क्वाड कोर पर वर्क करने का मीन्स कि अगर आपके पास चार हाथे हैं तो आप एक साथ चार वर्क को कर सकते हो। उसी तरह अगर आपके लैपटॉप में क्वाड कोर है तो वो एक साथ चार वर्क को कर सकता है। मतलब कि अगर आप एक साथ चार ऐप्स को यूज़ कर रहे हो तो वो एक साथ चार ऐप्स में हाथ बटाकर उसे जल्दी कंप्लीट कर सकता है। तो ये हुई क्वाड कोर की बात। अब मैं बात करता हूँ कि ये इसकी कैश मेमोरी कितनी है। कैश मेमोरी क्या होता है कि अगर आपके लैपटॉप में जितनी अधिक कैश मेमोरी होगी, मतलब कि आपकी जो होती है कैश मेमोरी एक टाइप की रैम होती है। रैम मतलब कि आपने देखा होगा कि आपके लैपटॉप में 4 GB की रैम, 8 GB की रैम देखने को मिलती है। उसी तरह ये 4 MB 6 MB की कैश मेमोरी होती है जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल करता है किसी भी लैपटॉप में और इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही हाई होती है, इसलिए इसकी प्राइस भी बहुत ही ज़्यादा होती है। तो आपको इस AMD के प्रोसेसर में आपको 6 MB की कैश मेमोरी देखने को मिलती है। जी हाँ, 6 MB की। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि आपको AMD इस टाइम पे 6 MB की कैश मेमोरी देखने को मिल रहा है। वहीं आपको इंटेल की Core i3 में आपको 4 MB की कैश मेमोरी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर AMD जीत जाता है क्योंकि इसकी जो कैश मेमोरी है वो है 6 MB की, तो इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी होने वाली है इंटेल की तुलना में। तो यहाँ पर जो है AMD की जो Ryzen 5 3500U है वो जीत जाता है। पर जैसे ही आती है बात फ्रीक्वेंसी की, तो आपको इस AMD के प्रोसेसर में आपको अप टू 3.7 गीगाहर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। वही आपको इंटेल की Core i3 में 4.1 गीगाहर्ट्ज़ तक की स्पीड देखने को मिलती है। तो यहाँ पर Intel Core i3 जीत जाता है और यहाँ पर थोड़ा फीका पड़ जाता है AMD का प्रोसेसर। तो आप ऐसे बात करते हैं नॉर्मली तो AMD के जो भी आते हैं प्रोसेसर, उनकी जो होती है स्पीड, उनकी जो होती है परफॉर्मेंस, वो बहुत ही अच्छी होती है इसकी तुलना में, इंटेल की तुलना में। पर उसकी लाइफ स्पैन बहुत ही कम होती है। इस तुलना में बात कर रहा हूँ तो इसकी स्पीड बहुत ही अच्छी है, इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है, पर इसकी लाइफ स्पैन जो है वो बहुत ही कम होती है। तो ऐसे लोग जो कि अपने लैपटॉप को नया परचेस करना चाह रहे हैं, तो आपकी बजट अगर 20,000 के आसपास की है तो आप AMD की तरफ जाना, वरना आप इंटेल की तरफ मत जाना, क्योंकि आपको इस टाइम पे आपको 20,000 to 25,000 के बजट पर AMD की जो परफॉर्मेंस मिलने वाली है वो बहुत ही अच्छी मिलने वाली है इंटेल की तुलना में।
अब मैं बात करता हूँ इसकी स्पीड के बारे में कि इसकी दोनों में स्पीड कैसी है। मतलब कि इसकी जो क्वाड कोर थी, इसकी जो फ्रीक्वेंसी थी, इसकी जो कैश MB थी, वो इसकी बहुत ही अच्छी मिली आपको। यहाँ पर आपकी कहीं इंटेल जीतता है, कहीं आपकी AMD जीतती है। अब मैं बात करता हूँ कि ये किस टाइप की रैम को सपोर्ट करता है। तो दोनों ही लैपटॉप में आपको DDR4 RAM supported मिलता है। तो यहाँ पर आपको स्पीड में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। आप एक लेटेस्ट रैम को यूज़ कर सकते हो अपने लैपटॉप में और अपने परफॉर्मेंस को बूस्टअप कर सकते हो। और आपको इस AMD के प्रोसेसर में लैपटॉप में आपको जो भी आपके लैपटॉप्स आ रहे हैं उनमें आपको AMD की Radeon 8 vega 8 जो होती है ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिलती है, जिसकी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है। आप उसमें गेमिंग भी करते हो थोड़ी मोड़ी तो अच्छी चलेगी, क्योंकि जो AMD की जो आती है प्रोसेसर वो गेमिंग के मामले में बहुत ही वर्क करती है, ताकि उनके जो कस्टमर्स हैं वो उस लैपटॉप में छोटी मोटी गेम भी अच्छे से खेल सके और अपने डिफरेंट डिफरेंट वर्क को भी कर सकें। वहीं आपको इस इंटेल के Core i3 में आपको इंटेल की अल्ट्रा HD graphics देखने को मिलती है। जी हाँ, इंटेल की जो अल्ट्रा HD graphics है ये बहुत ही अच्छी ग्राफिक्स है। इस अच्छे मतलब कि आप इस लैपटॉप में, इस इंटेल के लैपटॉप में आप एक अच्छी गेमिंग के साथ साथ अपने डिफरेंट डिफरेंट वर्क्स को भी इसमें भी कर सकते हो। तो दोनों ही सेम है। अब मैं बात करता हूँ कि अगर इन सभी चीज़ों में सेम है, कहीं आपकी इंटेल जीतती है, कहीं भी आपकी AMD जीतती है, तो आपके लिए कौन सा वाला बेस्ट होने वाला है। तो मैं बात करता हूँ कि यहाँ पर AMD जीतता है, क्योंकि AMD में आपको Ryzen 5 को जो मिलता है प्रोसेसर, उनमें आपको जो स्पीड मिलती है, आपको जो मिलती है कैश MB 6 MB की। तो यहाँ पे कैश MB जो है ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल करता है। जैसे ही आप किसी चीज़ को सर्च करते हो लैपटॉप में कि ये कहाँ पर है, या फिर आप किसी चीज़ को सेव करते हो कि ये कहाँ पर सेव हो रही है, तो उस टाइम पे आपकी जो होती है कैश MB वो बहुत ही वर्क करती है। वर्क का मीन्स की वो उस टाइम उसको मेमोरी एलोकेट करती है ताकि आपकी जो स्पीड है वो जल्दी जल्दी हो जाए और आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिले। तो यहाँ पर इसकी कैश MB की बात करूँ, इसकी जो स्पीड है की बात करूँ, इसकी परफॉर्मेंस की बात करूँ, इसकी जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो इंटेल की तुलना में अच्छा होने वाला है, क्योंकि AMD की जो भी आती है प्रोसेसर उनमें आपको गेमिंग का जो मिलता है इन्हेंस फीचर्स वो बहुत ही अच्छा मिलता है इंटेल की तुलना में। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि इंटेल की Core i3 और AMD के Ryzen 5 3500U में क्या कुछ मेन डिफरेंसेस हैं। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।